एक सीट का और जिक्र कर लेते हैं, नरसिंहपुर विधानसभा सीट, जहां से भी एक केंद्रीय मंत्री प्रहलाद पटेल जो हैं वो चुनाव लड़ रहे हैं। और आपको बता दें कि इनके भाई जालम पटेल वो इस सीट से दो बार के विधायक हैं। इस बार उनकी जगह प्रहलाद पटेल को जो है वो टिकट दिया गया है। अब, अब मतलब सीट बीजेपी की ही थी, इस बार भी आप उम्मीद करते कि बीजेपी यहां अच्छा करती, लेकिन भाई के बदले मंत्री जी को उतारा गया, क्या मतलब इसका?
नहीं, देखिए, प्रहलाद सिंह पटेल को उतारने का मतलब वही है जिसको हम लोग नरेंद्र सिंह तोमर के साथ, कैलाश विजयवर्गीय के साथ देखते हैं। और प्रहलाद जी बहुत मजबूती से दावेदार रहे मुख्यमंत्री की कुर्सी के, और ये उनके लिए कोई कठिन सीट नहीं है, बहुत आसान सी सीट है। एक तरह से कहें कि भाई जीतता था, और उसके अलावा जिसको कहते हैं ना कि छात्र संघ की राय, वो भी जबलपुर विश्वविद्यालय छात्र संघ के अध्यक्ष रहे, और जिसको कहते हैं कि उस इलाके में अगर 20, 30 साल, 40 साल की दोस्तियां हैं तो वो प्रहलाद पटेल की हैं। लेकिन एक बात यहां जो अभी जब हम शिवपुरी की बात कर रहे थे, शिवपुरी सीट पर ज्योतिरादित्य सिंधिया चुनाव नहीं लड़ना चाहते हैं, भारतीय जनता पार्टी उनको चुनाव लड़ाना चाहती है।
बिल्कुल बिल्कुल।
उनके साथ आए हुए कई लोग कांग्रेस में वापस लौट गए हैं। ग्वालियर, मुरैना, चंबल, ये जो पूरा भिंड मुरैना, ये जो पूरा इलाका है, यहां पर जो भारतीय जनता पार्टी की स्थिति खराब थी और सिंधिया के आने से कोई बहुत मजबूत नहीं हुई। ये ठीक है कि उनमें से बहुत से लोग जीत गए उपचुनाव में, वो फिर से मंत्री बने, लेकिन कुछ हारे भी। और उसके बीच में जो कुछ हुआ है, यानी जो भाजपा है और जो कांग्रेस से लोग आए, उनके बीच का द्वंद्व बहुत बड़ा है। यहां तक है कि अगर इधर से टिकट नहीं मिला तो लास्ट मिनट में वो शिफ्ट कर जाएंगे। ऐसे में पार्टी चाहती है कि ज्योतिरादित्य जब खुद चुनाव लड़ने लगेंगे तो उनकी मजबूरी होगी कि वो उतने लोगों को बांध कर रखें। ज्योतिरादित्य की निजी इच्छा कतई नहीं है, वो लगभग एक तरह से कहें कि कह चुके हैं कि हमें उस चुनाव में मत उतारिए, हम लड़ाएंगे।
हम्म हम्म।
लेकिन क्या जब कैलाश विजयवर्गीय की नहीं सुनी पार्टी ने, तो क्या ज्योतिरादित्य सिंधिया की सुनेगी? ये बड़ा सवाल है।
पार्टी चाह रही है कि सिंधिया फैक्शन जो है वो एक वो जुड़ करके रहे, और वो काम तभी होगा जब ये खुद चुनाव लड़ेंगे।
निश्चित तौर पर जब ये खुद लड़ेंगे, नहीं तो फिर तो वही होगा ना कि दूसरा कोई लड़ रहा है, तो जैसे कैलाश जी इंदौर के बड़े नेता हैं लेकिन सीटें हार गए, तो वो भी इनके साथ होगा।
ठीक है, ठीक
प्रहलाद पटेल को लेकर एक बात जोड़ना चाहता हूं मैं कि लास्ट टाइम महाकौशल से भारतीय जनता पार्टी को सबसे ज्यादा नुकसान हुआ था। अड़तीस के करीब सीटें आती है महाकौशल से, जिसमें से बीजेपी ने तेरह के करीब जीती थी और छब्बीस के करीब कांग्रेस ने उस समय सीटें जीती थी। इसी के कारण इस बार दो सांसदों को, जो प्रहलाद पटेल मंत्री उनको लड़वा रहे हैं, जबलपुर से राकेश सिंह को चुनाव लड़वा रहे हैं क्योंकि वहां मेयर भी कांग्रेस का बन गया इस बार।
ठीक है, राकेश सिंह को चुनाव,
तो महाकौशल में भारतीय जनता पार्टी ने कल पिछले दो हज़ार अठारह के चुनाव में थोड़ा कमजोर प्रदर्शन किया था, इस कारण मुझे लग रहा है महाकौशल में दिग्गजों को चुनाव लड़वाया जा रहा है।
ठीक है। समीर जी, मुझे ब्रेक के लिए रुकना पड़ेगा। देखिए, लेकिन अभी आपके सामने इन सीटों का उदाहरण देकर के यह प्रयास था समझाने का कि बीजेपी क्या करना चाहती है इस बार। ये कुछ चुनावों में पहले छोटे लेवल पर बीजेपी ने किया, एक आध मंत्री को लड़वाया एक, लेकिन एक साथ इतने सांसद, इतने मंत्री विधानसभा के चुनाव में इस बार भाजपा क्यों लड़वाना चाहती है, कैसे अपनी जीत सुनिश्चित करना चाहती है, वो हमने आपको बताया।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।